राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर हमें raat ko neend ना आए तो हम क्या upay करें। नींद हमारे लिए उतनी ही आवश्यक है जितना कि भोजन। अगर किसी इंसान को थोड़े दिन भी नींद ना आए तो उसकी मौत भी हो सकती है। इसलिए हमें नींद आ जाए इसके लिए हमें क्या upay करने चाहिए। नींद ना आने की वजह कोई बीमारी, कोई कर्जा, चिंता, झगड़ा कुछ भी हो सकता है। और अगर हमें नींद नहीं आए तो हमें ये upay करने चाहिए। पहले तो हमें सोने से पहले भगवान का ध्यान करना चाहिए और भगवान को याद करके फिर सो जाना चाहिए। इससे हमें नींद अवश्य ही आएगी। और दूसरा upay है कि हमें raat ko सोने से पहले एक चम्मच गंगा जल पीना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो ये भी नींद आने के लिए सहायक होता है। हमें अपने सोने वाले कमरे में नीलकंठ पक्षी की एक मूर्ति रखनी चाहिए। ये मिट्टी की बनी हुई होती है और ये बाजार में मिल सकती है। और या फिर नीलकंठ पक्षी का चित्र भी हम अपने कमरे में लगाएं तो ये भी हमें नींद आने के लिए सहायक होता है। हमें raat को अपनी माँ के पाँव छूकर आशीर्वाद लेकर फिर सोने के लिए जाना चाहिए। इससे भी नींद आ सकती है। लेकिन अगर हमारे माँ बाप हमारे किसी वजह से पास नहीं रहते तो हम अपनी माँ को सोने से पहले याद करें, इससे भी नींद आ जाती है। और हमें सोने वाले कमरे में थोड़ी रोशनी अवश्य ही रखनी चाहिए। एक छोटा सा बल्ब जलाकर रखना चाहिए। बिल्कुल ही अंधेरा कमरे में नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा अंधेरे कमरे में भी कई बार नींद नहीं आती, इसलिए कमरे में थोड़ी रोशनी अवश्य ही रखनी चाहिए। और हमें सोने से पहले हनुमान चालीसा अवश्य ही सुनना चाहिए, इससे भी हमें नींद आ जाती है। इस तरह से इन बातों का ध्यान रखकर अगर हम सोने जाएंगे तो नींद अवश्य ही आएगी। आशा है कि ये मेरा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको लाभप्रद लगे तो इसे शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।